Indian history top questions, Mahmood Ghaznavi के बारे में सारे क्वेश्चंस, अगर Mahmood gajnavi के बारे में क्वेश्चन आता है तो हमारे इस वीडियो से ही आएगा। गजनी कहाँ स्थित है? अफगानिस्तान में। गजनवी राजवंश की स्थापना किसने की? सुबुक्तगीन ने। सुबुक्तगीन कौन था? अलप्तगीन का दामाद था। सुबुक्तगीन ने कब गजनी पर अपना अधिकार जमा लिया? 977 ईस्वी में। हिंदू शाही वंश के किस राजा के विरुद्ध सुबुक्तगीन ने संघर्ष में भाग लिया? तो जयपाल राजा थे हिंदू राजवंश के। सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? तो Mahmood gajnavi किसका बेटा था? सुबुक्तगीन का। जो सुबुक्तगीन की मृत्यु हुई तो उसके बाद जो Mahmood gajnavi है उसने शासन संभाल लिया। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला तुर्क शासन कौन, शासक कौन था? पहला तुर्क शासक जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की वो था Mahmood gajnavi. Mahmood gajnavi ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? तो Mahmood gajnavi ने भारत पर 17 बार आक्रमण किया। Mahmood gajnavi ने सोमनाथ के मंदिर पर कब आक्रमण किया? 1026 ईसा में। Mahmood gajnavi ने सोमनाथ के मंदिर पर क्यों आक्रमण किया? सोमनाथ के मंदिर में रखे अपार धन को लूटने के लिए उस Mahmood gajnavi ने बार बार सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। Mahmood gajnavi द्वारा किए गए भारत पर आक्रमण में सर्वाधिक प्रसिद्ध कौन सा आक्रमण है? सोमनाथ मंदिर पर किया गया आक्रमण जो है वो Mahmood gajnavi का सबसे प्रसिद्ध आक्रमण है। सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है? गुजरात के कठियावाड़ जिले में स्थित है, समुद्र के किनारे सोमनाथ मंदिर। Mahmood gajnavi का भारतीय आक्रमण करने का वास्तविक उद्देश्य क्या था? Mahmood gajnavi ने भारत पर आक्रमण किया धन प्राप्त करने के लिए। Mahmood gajnavi को यमीन उद दौला और यमीन उल मिल्लाह की उपाधि से किसने विभूषित किया? तो बगदाद के खलीफा थे अल कादिर बिल्लाह, ठीक है, उन्होंने जो है Mahmood gajnavi को यमीन उद दौला और यमीन उद मिल्लाह से जो है विभूषित किया। मूर्ति भंजक और बुत शिकन किसे कहा जाता है? Mahmood gajnavi को मूर्ति भंजक कहा जाता है क्योंकि वो मंदिरों के ऊपर आक्रमण करता था, मूर्तियां तोड़ देता था। अलबरूनी कौन था? ये वो एक प्रसिद्ध इतिहासकार था, गणितज्ञ था, भूगोलवेत्ता था, ठीक है, जो भारत में Mahmood gajnavi के साथ आया। मीनिंग अलबरूनी एक इतिहासकार था जो कि Mahmood gajnavi के साथ भारत में आया और भारत के बारे में उसने बहुत कुछ लिखा। भारत पर आक्रमण के समय Mahmood gajnavi के साथ कौन कौन से विद्वान भारत आए? अलबरूनी भी आया, उत्तबी आया, बैहाकी आया और फिरदौसी भी आया। ये सब लोग Mahmood gajnavi के साथ भारत में आए। Mahmood gajnavi का दरबारी कवि कौन था? अलबरूनी और फिरदौसी उसके दरबारी कवि थे। शाहनामा पुस्तक की रचना किसने की? फिरदौसी ने। शाहनामा किस भाषा में लिखी गई है? फारसी भाषा में। और Mahmood gajnavi की मृत्यु कब हुई? तो 1030 में Mahmood gajnavi की मृत्यु हुई। वीडियो कैसे लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Indian history के अदर वीडियो के लिए चैनल ssc preparation को विजिट करें। Thanks for watching.